हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने लावा Z2 Max Android मोईल फोन में फोन रिंग टोन सैटिंग को आप कैसे डिसेबल कर सकते हैं और यह सैटिंग डिसेबल करने के बाद काम कैसे करती है आज के इस वीडियो में मैं आपको सेलेक्ट कर लेन fighting इसके बाद आपको sound के इस पेज़ में नीचे की सेड आना है और यहां पर आपको फोन रिंग्टोन का यूप्शन न छाय जाएगा इसे आपको सेलेक्ट करना हैं यहां पर आपका यह फॉन रिंग्टोन पेजी और आपको सबसे ऊपरαιंड का ऊप्शन इसके सामनाले सरगल पर आपको tick mark लगा लेना है इस तरीके से ठीक है अब इसके बाद आपको इसे सबसे नीचे OK का बटन आपको प्रेस कर देना है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि phone ringtone की नीचे known लिखा हुआ यानि कि आपकी जो phone की ringtone है वो आपकी disable हो चुकी है ठीक है कोई भी incoming call आएगा तो आपका जो phone ringtone के page में जो जितनी भी ringtone होती है इसमें से कोई इसी भी ringtone में कोई भी sound create नहीं होगा ठीक है इनमें से कोई इसी भी ringtone में आवाज नहीं आएगी ठीक है सिर्फ एक normal सी ring बजेगी ठीक है तो इस तरीके से यह जो है default setting काम करती है तो यहाँ पर जो है phone ringtone setting को आप इस तरीके से disable कर सकते है और इस तरीके से इसका use होता है ठीक है अब मैं आपको जो इस setting को ढूंड़ने का एक shortcut तरीका बता देता हूं आपके phone में सबसे पहले तो setting page open करना है और इसके बाद आपको सबसे उपर साइटिंग में आपको type करना है phone ringtone यहाँ पर जो है phone ringtone आपको type कर देना है इस तरीके से नीचे की side option शो हो जाएगा phone ringtone का फिर इससे आपको select कर लेना है इसके बाद होता क्या है कि आपका mobile phone आपको shortcut तरीके से इस page में लेकर आजाता है ठीक है तो यह एक shortcut तरीका इस setting को आपके phone में ढूंड़ने का हूं